हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे standard 10th maths 2 geometry का चैप्टर नंबर 1, जिसका नाम है Similarity. हम लोग इसका Problem Set 1 कर रहे थे, जिसके दो लेक्चर्स में मैंने आपको फर्स्ट से लेके सिक्स्थ क्वेश्चन तक करा दिया है। लेक्चर नंबर 1 में फर्स्ट क्वेश्चन जो है ये, उसमें 4 और ये एक 5 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे, वो किए थे। और लेक्चर नंबर 2 में 2 से लेके सिक्स्थ क्वेश्चन तक हमने सॉल्व किया था। आज हम करेंगे इसका लेक्चर 3, जिसमें हम आगे के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में ऊपर आई के बाजू में लिंक आएगा, उस पर क्लिक कीजिए, आपको Similarity के सारे वीडियोस वहाँ पे मिल जाएंगे। अलजेब्रा ज्योमेट्री के बाकी वीडियोस देखने हैं तो आप चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देख सकते हैं। चलो शुरू करते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन में दिया है, in figure 1.75 A dash D dash C, मतलब ए डी सी तीनों एक स्ट्रेट लाइन में है, and B dash E dash C और बी ई सी भी स्ट्रेट लाइन में है। Segment D E parallel segment A B, ये डी ई जो है वो ए बी को पैरेलल है, ठीक है, ये भी दिया हुआ है क्वेश्चन में। A D equal to 5, D C equal to 3, B C equal to 6.4, ये पूरा जो है ये 6.4 है। Then find B E, ये छोटा टुकड़ा फाइंड करने बोला है, टेक्स्ट बुक ने आपको हेल्प कर दिया है, वहाँ पे जो भी छोटा टुकड़ा फाइंड करना है उसको उसने एक्स ले लिया। अगर ये पूरा 6.4 है और ये इतना सा एक्स है तो बाकी जो बचा टुकड़ा वो कितना होगा? ये पूरे में से मैं एक्स को माइनस कर दूंगा तो ये छोटा टुकड़ा बचा मिल जाएगा ना। तो अगर ये पूरा 6.4 है और ये अगर x है तो ये जो छोटा टुकड़ा है वो 6.4 माइनस एक्स होगा। समझ में आया कैसे? अगर एक बड़ा स्ट्रेट लाइन ले लिया मैंने, ठीक है, और मैंने बोला ये स्ट्रेट लाइन का लेंथ है 10 और ये इतना सा टुकड़ा जो है उसका लेंथ है 4, तो ये बाकी जो बचा वो कैसे निकालोगे? ये टुकड़ा कैसे निकालोगे? ये पूरा 10 है, ये इतना सा 4 है, तो 10 में से 4 माइनस करूंगा तो मुझे ये मिल जाएगा। तो 10 माइनस 4 क्या आ जाएगा? 10 माइनस 4 आ जाएगा 6। तो ये जो टुकड़ा है यहाँ से लेके यहाँ तक का उसका लेंथ है 6। देखो 6 प्लस 4 ये पूरा लाइन 10। तो वैसे ही अगर ये पूरा टुकड़ा 6.4 है, ये x है, तो ये जो छोटा टुकड़ा बचा है वो होगा 6.4 माइनस एक्स। मुझे पता है बहुत लोगों को आता होगा ये, लेकिन काफ़ी बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने बता दिया। अब पहले इसको रफ में सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन देख के पहले दिमाग में क्या आता है? पपलू जैसे मत बोलना, अरे ऐसा सोच रहा हूँ क्यों करना पड़ रहा है ज्योमेट्री, मैंने लाइफ में क्या बुरा किया था। देखो ज्योमेट्री तो करना ही है, अगर करना ही है तो स्टार्ट लाइकिंग it ना। अभी पहले बताओ क्या थ्योरम दिमाग में आता है जो यूज करके आप ये लेंथ्स फाइंड कर सकते हो। यहाँ पे दिख रहा है ये लाइन और ये लाइन एक दूसरे को पैरेलल है, तो सीधा अपना बीपीटी लगेगा। अभी ऐसे मत सोचना अरे बीपीटी तो सर सीधा ट्रायंगल होना चाहिए। किसने बोला सीधा ट्रायंगल होना चाहिए? ट्रायंगल ऐसे था तब बीपीटी लगा रहे थे, ऐसे होगा तो क्या फर्क पड़ता है? ये वाला लाइन और ये वाला लाइन पैरेलल है तो आप बीपीटी लगा सकते हो। क्या बोलता है बीपीटी? बीपीटी बोलता है C D upon D A will be equal to C E upon E B, right.
तो मैंने यहाँ पे लिख दिया ये लाइंस एक दूसरे को पैरेलल है, तो मैं बोल सकता हूँ C D upon D A is equal to C E upon E B. अभी रफ है इसलिए मैं इसमें लिख रहा हूँ बी पी टी, नहीं तो आपको लिखना पड़ेगा बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दो। सी डी कितना है, सी डी है थ्री, तो उसके जगह पे डाल दिया थ्री। फिर डी ए कितना है, डी ए देख लो, डी ए है फाइव, तो डी ए के जगह पे डाल दिया फाइव। सी ई कितना है, सी ई है सिक्स पॉइंट फोर माइनस एक्स और ई बी है एक्स, तो यहाँ पे सी ई के जगह पे डाल दिया सिक्स पॉइंट फोर माइनस एक्स और ये है एक्स। बस करो क्रॉस मल्टीप्लाई, सॉल्व करो और एक्स का वैल्यू मिल जाएगा। वही पूछा है आपको, फाइंड बी। मैं बताऊंगा करके, लेकिन अभी आप लोग एक बार खुद से ट्राई करो। देखो ये पूरा एक न्यूमरेटर है, ठीक है, तो this into this will be equal to this into this. Video pause करके फटाफट से सॉल्व करके एक्स का वैल्यू बताओ, मैं बताऊंगा आपको, लेकिन पहले आप एक बार ट्राई कर लो। चलो कर दो वीडियो पॉज। ऐसे आया होगा, ये थ्री इंटू एक्स हो जाएगा थ्री एक्स, ये फाइव ये पूरे ब्रैकेट से मल्टीप्लाई होगा, फिर ये फाइव को अंदर भेजो, फाइव इंटू सिक्स पॉइंट फोर करोगे आप, रफ में कर सकते हो यहाँ पे, सिक्स पॉइंट फोर मल्टीप्लाइड बाय फाइव आ जाएगा आपको फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी, फाइव सिक्स ज़ार थर्टी, थर्टी प्लस टू थर्टी टू, एक पॉइंट तो डेसिमल यहाँ पे थर्टी टू पॉइंट जीरो मतलब थर्टी टू, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया थर्टी टू। फिर ये माइनस है तो माइनस फाइव इंटू एक्स आ जाएगा फाइव एक्स। यहाँ पे एक्स वाला टर्म है तो ये माइनस फाइव एक्स को उधर भेजो, वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, बिकॉज इक्वल टू को क्रॉस किया तो साइन चेंज होता है। Three x plus five x हो जाएगा एट एक्स, थर्टी टू इधर का इधर, एक्स का वैल्यू चाहिए, एट मल्टीप्लाई हो रहा है, वहाँ जाके डिवाइड, डिवाइड होगा तब आप कैंसिल कर सकते हो, दोनों एट के टेबल में जाते हैं, एट वन ज़ार एट, एट फोर ज़ार थर्टी टू, तो आपको एक्स का वैल्यू आ गया फोर। आया समझ में? तो एक्स ही तो था ना, उसने पूछा था बी ई, तो हम बोलेंगे B E equal to four units. ये वर्ड यूनिट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसमें दिमाग तो सिर्फ इतना ही लगाना था, ये जो फर्स्ट लाइंस थे ना यहाँ पे, उसके बाद ये सब था कैलकुलेशन। आपको ऐसा लगता रहेगा कि मैं क्यों बोलता हूँ हर बार ये, मैं इसलिए बोलता हूँ कि आप है ना पूरा लेंथ देख के डरते हो कि अरे कितना बड़ा क्वेश्चन है। क्वेश्चन बड़ा नहीं है, ये जो कर रहे हो ना कैलकुलेशन, ये बचपन से कर रहे थे, इसमें आपको दिमाग लगाना ही नहीं है, तो सबको आना चाहिए, नहीं आ रहा है तो प्रैक्टिस करके आप इंश्योर करो कि आपको आए। लेकिन ये जो है ना ये पार्ट, ये है कॉन्सेप्ट, ये आया तो ये तो आएगा ही, ठीक है। तो ऐसे सोचने का कि अच्छा ये दो लाइन ही मुझे दिमाग लगाना है, बाद में तो कैलकुलेशन है। ओके चलो वीडियो पॉज करके फटाफट से कॉपी करो, लिखेंगे कैसे। देखो मैंने गिवन में सब जो इन्फॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया है वो लिखा है, फाइंड क्या पूछा है, सोल्यूशन एकदम डिटेल में लाइन वाइज लिखा है। जल्दी से करो कॉपी। नेक्स्ट करते हैं।
एट्थ क्वेश्चन में दिया है, in the figure 1.76 segment PA, segment QB, segment RC and segment SD are perpendicular to line AD. ये दिख रहा है PA, QB, RC, SD, ये सब परपेंडिकुलर है वाली लाइन को। ओके, AB 60 है, लिख देते हैं यहाँ पे AB 60 है, BC 70 है, CD 80 है, PS 280 है। PS मतलब ये पूरा कितना है, 280। Then find PQ, QR, RS। PQ, QR, RS, ये तीन आपको पूछा गया। अब ये क्वेश्चन देख के अपने पास एक ही थ्योरम है, एक ही रिजल्ट है ये पूरे चैप्टर में जो हम यूज कर सकते हैं। इंटरसेप्ट्स वाला याद है, पैरेलल लाइंस एंड इंटरसेप्ट वाला। अब आपको यहाँ पे पैरेलल लाइन सीधी नहीं दिख रही, सीधी मतलब स्ट्रेट नहीं, बट क्लियरली आपको पता नहीं चला कि यहाँ पे पैरेलल लाइंस कहाँ है। पर आप देखेंगे तो ये सारी लाइंस एक ही लाइन को परपेंडिकुलर है, तो ये लाइन कितनी भी आगे लेके जाओ ये तो ऐसी ही रहेगी ना, कभी एक दूसरे से मिलेगी नहीं। तो ये चारों लाइन पैरेलल है और मैं बोल सकता हूँ कि ये और ये उसके ऊपर इंटरसेप्ट्स है, तो इंटरसेप्ट्स वाला हम लोग प्रॉपर्टी लगा सकते हैं। लेकिन इसमें हम बहुत अलग तरीके से इंटरसेप्ट का प्रॉपर्टी लगाएंगे। जनरली हम कैसे लगाते थे इंटरसेप्ट का प्रॉपर्टी कि A B upon P Q is equal to B C upon Q R is equal to C D upon R S. ये तो हमारे पास रिजल्ट है ही ना, याद है इंटरसेप्ट वाला हमने प्रैक्टिस सेट में किया था, दिखाऊं एक बार। प्रैक्टिस सेट 1.2 का सेवेंथ क्वेश्चन जो था ये इसी पे बेस्ड था, property of three parallel lines and their transversal. ठीक है, ये ऐसे नहीं लिखेंगे ना आप three parallel lines and their transversal, सिर्फ ऐसे लिखेंगे property of parallel lines and their intercept, तो भी चलेगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये तीन लाइंस पैरेलल थी और ये उनके ऊपर ट्रांसवर्सल्स थे। तो हमने क्या किया था, F D upon D B is equal to E C upon C A. सिर्फ दो ही इंटरसेप्ट बन रहे थे ना यहाँ पे। अब यहाँ पे हमारे पास थोड़ी ज़्यादा लाइन्स है, फ़र्क नहीं पड़ता, प्रॉपर्टी तो सेम ही यूज़ हो रही है। ठीक है, तो यही प्रॉपर्टी यूज़ करके हम लोग इसको सॉल्व करेंगे। तो शुरू कैसे करेंगे, ये P A, Q B, R C, S D, ये सब लोग यही लाइन को परपेंडिकुलर है। जब एक ही लाइन को कोई भी लाइंस परपेंडिकुलर होती है तो वो लाइंस एक दूसरे को पैरेलल होती है। ओके, तो मैं बोल सकता हूँ सेगमेंट पी ए, रफ में लिख रहा हूँ इसलिए शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा, P A parallel Q B parallel R C parallel S D. अब क्या हो रहा है, ये पैरेलल लाइंस हैं और ये ट्रांसवर्सल्स हैं, तो ये पैरेलल लाइंस इनको कट कर रही हैं। देखो यहाँ पे और यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है, ये सब जगह कट कर रही है। तो कट करके जो पार्ट बनता है उसको बोलते हैं इंटरसेप्ट। तो इंटरसेप्ट की प्रॉपर्टी क्या थी कि जो भी इंटरसेप्ट बन रहे हैं उनके जो रेशियोज होंगे वो इक्वल होंगे। तो यहाँ पे देखो ए बी और पी क्यू, तो मैं बोल सकता हूँ therefore A B upon P Q is equal to, next है B C upon Q R, तो मैं लिखूंगा B C upon Q R is equal to, फिर ये भी इंटरसेप्ट बन रहा है, देखो ये दो टुकड़े बन रहे हैं, C D upon R S, तो यहाँ पे बना दिया C D upon R S. अभी ये जो लाइन लिख रहे हैं ना, इसके कारण ये पूरा क्वेश्चन बहुत ईजी बन जाएगा, ये ट्रिक है। अब देखो इंटरसेप्ट क्या होता है, इंटरसेप्ट होता है जो दो पैरेलल लाइंस टुकड़े बनाती है। अब ये दोनों लाइन को इग्नोर कर दो, सिर्फ ये दो लाइन देखो, ये वाला और ये वाला, ये भी तो, ये भी तो एक दूसरे को पैरेलल है ना। और ये कौन सा इंटरसेप्ट बना रही है, ए से लेके डी तक का एक टुकड़ा और पी से लेके एस तक का एक टुकड़ा, तो इनके लिए भी इंटरसेप्ट ट्रू होना चाहिए। तो A D upon P S भी इसको इक्वल होना चाहिए, राइट। ये मैंने क्या इक्वल लिया है यहाँ पे, सब टुकड़े हैं ना, ए बी और पी क्यू कौन बना रहा था, ये वाली लाइन और ये वाली लाइन। बी सी और क्यू आर कौन बना रहा है, बी सी और क्यू आर, ये वाली पैरेलल लाइन और ये वाली parallel line. C D R S ये और ये, ए डी और पी एस, देखो यहाँ पे ए डी किससे बन रहा है और पी एस किससे बन रहा है, ये लाइन और ये लाइन। आप ऐसे कुछ भी ले सकते हो, आप ए सी भी ले सकते हो, ए सी अपॉन पी आर भी ले सकते हो। क्यों? Because A C and P R ये और ये लाइन से बन रहा है, ये इसको इग्नोर कर देने का था। कहीं पे भी आपको पैरेलल लाइन दिख रही है ना, तो वो जो दो टुकड़े बनाएगी ना उसका रेशियो बाकी सब रेशियो उसके साथ इक्वल होगा, वो वाले ट्रांसवर्सल और वो वाले पैरेलल लाइन से। ये पूरा काम ईजी कर देगा। अभी अपने पास क्या क्या वैल्यू है देखो, अपने पास A B B C C D तो है, तो यहाँ पे सिक्सटी सेवेंटी एट्टी, ठीक है। पी एस नहीं है अपने पास ना, पी एस है टू एट्टी, और ए डी क्या है, ए डी है सबका सम, सिक्सटी प्लस सेवेंटी कितना आएगा one thirty, one thirty plus eighty हो जाएगा टू हंड्रेड एंड टेन। तो ये पूरा है टू हंड्रेड एंड टेन। बस इसमें वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो सब जगह, क्या आएगा देखो, तो यहाँ पे मैंने वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दिया, ऐसे आएगा, ए बी के जगह पे सिक्सटी, बी सी के जगह पे सेवेंटी, सी डी के जगह पे एट्टी, बाकी P Q Q R R S पता नहीं है। ए डी दो सौ दस हमने पूरा ऐड करके निकाला, और पी एस कितना है टू एट्टी, वो यहाँ पे लिख दिया। यार अभी हमको पी क्यू क्यू आर इसका वैल्यू निकालना है तो एक्स्ट्रा स्टेप हो जाता है, इससे अच्छा पी क्यू को ऊपर लिखते ए बी को नीचे लिखते ना तो काम हो जाता। जब आप इंटरसेप्ट लिख रहे थे A B upon P Q, तो आप उसको P Q upon A B तो लिख सकते हैं ना। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्या आएगा, Q R upon B C, सब उल्टा आएगा, ठीक है। तो उससे ही लिखो ताकि आपका एक दो स्टेप और कम हो जाए। अब ये पी क्यू नीचे है ना, जब इसको और इसको सॉल्व करोगे तो पी क्यू को उधर भेजोगे, ये नंबर इधर भेजोगे, तो पी क्यू वापस लेफ्ट में लाने के लिए एक और स्टेप करना पड़ेगा। इससे अच्छा पहले से ही उल्टा लिख दो, यहाँ पे ये मत लिखो, इसको उल्टा कर दो। कैसे आएगा देखो, तो ऐसे आ जाएगा P Q upon A B is equal to Q R upon B C is equal to R S upon C D is equal to ये पूरा P S upon A D. ये मैं क्यों ले रहा हूँ P S upon A D, because मुझे पी एस पूरा पता है कितना है और ए डी मैं ऐड करके पता कर सकता हूँ। तो इससे क्या हो जाएगा, जब मैं वैल्यू सब्स्टिट्यूट करूंगा तो हर एक जगह देखो एक ही अननोन है पी क्यू, एक ही अननोन है, यहाँ पे भी एक ही अननोन है आर एस, अननोन मतलब जिसका वैल्यू आपको नहीं पता, और यहाँ पे दोनों पता है। तो इसका इसको इसके साथ लेंगे और पी क्यू का वैल्यू निकालेंगे, इसको इसके साथ लेंगे और क्यू आर का वैल्यू निकालेंगे, इसको इसके साथ लेंगे और आर एस का वैल्यू निकालेंगे।
है ना, क्योंकि जब दो चीज़ें आप साथ में लेंगे तो एक चीज़ नहीं पता होगी तो आप उसका वैल्यू निकाल सकते हो, एक इक्वेशन बन जाएगा ना, ये दोनों को साथ में लोगे तो इक्वल तो है ही, देखो इक्वेशन इक्वल, ठीक है, तो आप आर एस का वैल्यू निकाल सकते हो। पहले इसको सिंप्लीफाई कर दो, ये जीरो जीरो कट हो जाएगा, सेवन थ्री ज़ार सेवन फोर ज़ार, तो इसका वैल्यू क्या आ रहा है फोर अपॉन थ्री, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं फोर अपॉन थ्री। ये इसमें से ही आया ऐसे कट करके देखो, ये जीरो जीरो पहले कट हुआ, फिर सेवन थ्री ज़ार, फिर सेवन फोर ज़ार, फोर अपॉन थ्री। तो इतना कॉम्प्लिकेटेड लिखने से अच्छा मैंने यहाँ पे लिख दिया equal to four upon three, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, इसको इसके साथ लेंगे, एक करके बताता हूँ आपको क्या आ जाएगा, P Q upon sixty is equal to four upon three, therefore P Q क्या आ जाएगा, ये सिक्सटी यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो वहाँ जाके मल्टीप्लाई होगा, तो ऐसे आ जाएगा four into sixty upon three. अब क्या कट हो रहा है देखो एक ही टेबल में, ये थ्री और सिक्स एक टेबल में जाता है, तो मैं करूँगा थ्री वन ज़ार और ये हो जाएगा थ्री टू ज़ार सिक्स और जीरो ज़ार जीरो। फोर इंटू ट्वेंटी कितना होता है, फोर इंटू ट्वेंटी होता है एट्टी, तो आपको पी क्यू का वैल्यू आ गया एट्टी। ऐसे ही आप ये वाला इसके साथ लोगे तो क्यू आर का वैल्यू मिल जाएगा, ये वाला इसके साथ लोगे तो आर एस का वैल्यू मिल जाएगा। मैं करके बताऊंगा, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो हमने यूज़ किया ना पी एस अपॉन ए डी, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था यहाँ पे, ये क्यों यूज़ किया वो आपको समझना है। मैंने पी एस अपॉन ए डी इसलिए यूज़ किया क्योंकि मेरे पास पी एस का वैल्यू दिया हुआ है क्वेश्चन में और ए डी का वैल्यू मैं ऐड करके निकाल सकता हूँ। सिक्सटी प्लस सेवेंटी प्लस एट्टी दिया था ना ये तीन, तीनों को ऐड किया तो टू हंड्रेड एंड टेन आ गया। ओके, एंड ये यूज़ करके आप P Q Q R R S का वैल्यू निकाल सकते हो, ठीक है। अगर आपको चाहिए तो रफ में आप भी ये सॉल्व कर लो, क्यू आर का वैल्यू क्या आता है, आर एस का वैल्यू क्या आता है देख लो, फिर मैं सोल्यूशन बताता हूँ आपको। चलो करो वीडियो पॉज, निकालो Q R upon seventy equal to four upon three, फिर R S upon eighty equal to four upon three. निकाला, चलो वैल्यू कंपेयर करो। पहले ये देख लो, जिन्होंने खुद से सॉल्व किया है उसको क्यू आर का वैल्यू टू एटी अपॉन थ्री आया एंड आर एस का वैल्यू थ्री ट्वेंटी अपॉन थ्री। ऐसा आंसर देख के डर गए थे कि कुछ मिस्टेक कर दिया है? ऐसा आंसर आ सकता है ना। हम लोग यूनिट्स लिख देंगे नीचे, यूनिट्स दिया हुआ है क्या क्वेश्चन में? नहीं दिया है तो हम लोग यूनिट्स भी लिख देते हैं नीचे, ठीक है। तो इसको पूरा कैसे सॉल्व करते हैं वो भी आपको बताता हूँ, लेकिन अगर आपको ये आंसर्स नहीं आए तो चेक करो मिस्टेक्स कहाँ पे। तो पूरा सोल्यूशन एक बार देख लो कैसे लिखेंगे। गिवन में जो भी इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में दिया है वो सब मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। लेंथ दिए हैं वो लेंथ भी यहाँ पे मैंने लिख दी है। फाइंड क्या पूछा है, P Q Q R and R S. फिर सोल्यूशन में सबसे पहले आप लिखेंगे कि ये जो P A Q B R C S D थे वो परपेंडिकुलर है लाइन ए डी को, क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो ये चार लाइन एक दो तीन चार, ये सेम लाइन को परपेंडिकुलर है, देखो। तो ये चारों लाइन एक दूसरे को पैरेलल होंगे। क्यों? Because perpendiculars to the same line are parallel to each other.
तो ये चारों एक दूसरे को पैरेलल हो गए। जैसे ही पैरेलल हो गए, मैं क्या यूज कर सकता हूं? मैं यूज कर सकता हूं प्रॉपर्टी ऑफ थ्री और मोर पैरेलल लाइंस एंड their transversals, या फिर एंड देयर इंटरसेप्ट्स। याद है हम लोग ने देखा था property of three parallel lines and their transversals text book में, थ्री से ज्यादा होंगे तो भी ये प्रॉपर्टी ट्रू है। तो यही यूज करके हम लोग ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। तो ये मैंने लिख दिया यहाँ पे। फिर ये चारों रेशियोज ले लिए, ये तीन तो बहुत ईजी थे। देखो P Q upon A B, Q R upon B C, फिर R S upon C D, last वाला जो लिया ना P S upon A D, वो बहुत इंपॉर्टेंट था। ये मैंने आपको पहले भी बताया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका कलर चेंज कर देते हैं। ये क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन ये है। रीज़न अच्छे से लिखना है, प्रॉपर्टी ऑफ थ्री और more parallel lines and the transversal, ये यूज़ किया। देखो पैरेलल लाइंस और उनके ट्रांसवर्सल। अब एडी का लेंथ दिया नहीं था क्वेश्चन में, लेकिन उसके टुकड़ों का लेंथ दिया है। तो एडी का लेंथ मैंने निकाल लिया A B plus B C plus C D, आपको बताया था मैंने रफ में भी। एडी देखो ये पूरा है, A B plus B C plus C D किया तो मुझे एडी का वैल्यू आ गया टू हंड्रेड एंड टेन। फिर एडी की जगह पे टू हंड्रेड एंड टेन सब्स्टिट्यूट कर दिया, पी एस की जगह टू एटी, बाकी तीनों के जगह तीनों का वैल्यू और सॉल्व कर दिया। ये कट करके चेक कर लेते हैं एक बार, ये क्या आएगा, zero zero cut, seven three jar, seven four jar, तो यहाँ पे इसलिए equal to four upon three साथ में लिख दिया। ठीक है, चाहिए तो ये यहाँ पे इरेज कर दो। यहाँ पे फ्रॉम वन एंड टू क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि वन में मेरे पास ये रेशियो था और टू में मेरे पास ए डी का वैल्यू आया। तो ये सिक्सटी सेवेंटी एटी तो क्वेश्चन में दिया था, ये ए डी का वैल्यू टू हंड्रेड एंड टेन यहाँ पे मैंने सब्सटीट्यूट कर दिया। ठीक है, ये भी गिवन था ना क्वेश्चन में टू एटी, देखो क्वेश्चन में टू एटी दिया हुआ था। तो ऐसे करके इसको सॉल्व किया। ये कैलकुलेशन तो मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। मैंने तीन पार्ट्स बना दिए क्योंकि तीनों में मैं पी क्यू, क्यू आर और आर एस निकाल रहा हूँ। एक बार पूरा सोल्यूशन एक साथ देखो। क्वेश्चन बड़ा लगता है लेकिन दिमाग आपने सिर्फ यहाँ तक लगाया है, बस इधर तक। इसके बाद सब कैलकुलेशन है। इसको देख के तो डरो ही मत, ये सिर्फ कैलकुलेशन है। तो क्वेश्चन का लेंथ उतना बड़ा नहीं है जितना आप सोच रहे हैं। लेकिन हाँ, ये जो पार्ट है ना, ये थोड़ा ट्रिकी है और ये P S upon A D भी, अगर ये क्वेश्चन को ईजी बनाना है तो ये यूज करना पड़ेगा। डन, नेक्स्ट करते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन में दिया है, in triangle P Q R segment P M is a median. ये पी एम जो है मीडियन है। अगर ये मीडियन है मतलब एम मिड पॉइंट है। मीडियन क्या होता है? ऑपोजिट वर्टेक्स से ये लाइन के मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाले लाइन को मीडियन बोलते हैं। तो ये एम मिड पॉइंट, इसलिए ये टुकड़ा और ये टुकड़ा देखो सेम लेंथ का है, मतलब क्यू एम और एम आर एक दूसरे को इक्वल है। Angle bisectors of angle P M Q, P M Q, इसका एंगल बाइसेक्टर ये होगा, intersect side P Q in X. देखो पी क्यू को एक्स पे इंटरसेक्ट करें, मतलब ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल है। And angle bisector of P M R, P M R ये है, उसका एंगल बाइसेक्टर यहाँ पे वाई पे इंटरसेक्ट कर रहा है, तो ये और ये भी इक्वल है।
Prove that X Y parallel Q R, आपको प्रूव करना है X Y is parallel to Q R. Converse of BPT याद है? बीपीटी क्या बोलता था कि अगर ये दोनों एक दूसरे को पैरेलल है तो मैं बोल सकता हूँ P X upon X Q equal to P Y upon Y R. तो अगर मुझे पैरेलल प्रूव करना है तो मैं क्या प्रूव करूंगा? मैं ट्राई करूंगा कि P X upon X Q equal to P Y upon Y R आ जाए तो मेरा काम हो जाए। और ये मस्त फिल इन द ब्लैंक्स वाला दिया हुआ है। देखो यहाँ पे in triangle P M Q, P M Q ये वाला ट्राइंगल है, इसमें रे एम एक्स जो है वो क्या है? Bisector of angle P M Q. Question में दिया हुआ है देखो, बाइसेक्टर ऑफ पी एम क्यू। अगर वो बाइसेक्टर है तो हम लोग कौन सा थ्योरम ऑफ एंगल बाइसेक्टर या एंगल बाइसेक्टर प्रॉपर्टी यूज करके बोल सकते हैं कि बाइसेक्टर यहाँ से शुरू हो रहा है ना, मतलब M P upon M Q, bisector कहाँ पे कट कर रहा है? एक्स पे, तो एम पी के साथ क्या था? पी एक्स अपॉन ये छोटा टुकड़ा एक्स क्यू। देखो यहाँ पे कट कर रहा है ना, तो दो टुकड़े क्या है? P X upon X Q. ये था अपना theorem of angle bisector. Similarly जब आप ये वाला ट्रायंगल देखेंगे, ट्रायंगल पी एम आर, तो उसमें क्या आएगा? उसमें आप बोलेंगे रे एम वाई जो है is a bisector of P M R. ये तो क्वेश्चन में गिवन है, देखो पी एम आर का बाइसेक्टर है, तो क्या आएगा? बाइसेक्टर कहाँ से शुरू हो रहा है? एम से, तो मैं बोल सकता हूँ M P upon M R is equal to, देखो यहाँ पे M P upon M R, bisector cut कर रहा है वाई पे, तो P Y upon Y R, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया P Y upon Y R. अब आप इसको अच्छे से देखिए, यहाँ पे एम पी है, यहाँ पे एम पी है। अपने को क्या चाहिए? ये दोनों इक्वल चाहिए। अगर ये दोनों इक्वल हो गए, P X upon X Q equal to P Y upon Y R, P X upon X Q equal to P Y upon Y R, तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी से मैं बोल सकता हूँ ये लाइन और ये लाइन पैरेलल है। तो अगर आपको ये दोनों इक्वल प्रूव करना है तो आपको प्रूव करने का कि ये दोनों इक्वल है। अब ये दोनों में न्यूमरेटर तो मस्त बंदा है, सेम है एम पी, आपको सिर्फ डिनोमिनेटर प्रूव करना है। एम क्यू और एम आर क्या है बताओ मुझे? एम क्यू और एम आर इक्वल है ना, बताओ क्यों? बिकॉज ये मीडियन था, अगर ये मीडियन है तो एम मिड पॉइंट है, अगर एम मिड पॉइंट है तो क्यू एम और एम आर इक्वल है। तो अगर क्यू एम और एम आर, देखो क्यू एम और एम आर इक्वल है, एम पी और एम पी तो ऑलरेडी इक्वल था, अगर ये दोनों भी इक्वल है तो ये लेफ्ट साइड इक्वल हो गई, अगर ये दोनों की लेफ्ट साइड इक्वल हो गई तो इनकी राइट साइड भी इक्वल हो जाएगी। ठीक है, तो इन्होंने क्या बोला कि भाई M P upon M Q है ना, इसको ऐसे लिखेंगे, एम पी की जगह पे एम पी, एम क्यू के जगह पे एम आर लिख सकते हैं ना, because M Q equal to M R.
मतलब क्या हो गया, ये दोनों इक्वल हो गया, हमने प्रूव कर दिया। जैसे ही ये दोनों इक्वल हो गया तो ये दोनों भी इक्वल हो जाएगा, तो P X upon X Q equal to P Y upon Y R. जैसे ही ये रेशियो इक्वल आया, ये देखो P X upon X Q P Y upon Y R, तो ये जो लाइन है एक्स वाई, जहाँ पे ये रेशियो बन रहा है एक्स और वाई पे बन रहा है ना, तो एक्स और वाई को ज्वाइन करने वाली लाइन बेस को पैरेलल होगी। ये हमने converse of basic proportionality theorem में सीखा था, तो एक्स वाई पैरेलल क्यू, तो ऐसे करके ये सॉल्व हो गया। आया समझ में? चलो ये इरेज कर देता हूँ। ये ऐसे बहुत छोटा दिख रहा है क्वेश्चन, लेकिन सबसे पहले ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि करना क्या है। अगर ये फिल इन द ब्लैंक्स नहीं दिया होता तो सब कुछ खुद से करना पड़ता, ठीक है। जैसे ही दिखा कि X Y parallel Q R prove करना है, दिख रहा है कि बीपीटी आने का चांस है। बीपीटी का मतलब क्या, P X upon X Q P Y upon Y R, ये प्रूव कर दिया तो कन्वर्स ऑफ बीपीटी से पैरेलल हो सकता है। और दोनों जगह एंगल बाइसेक्टर दिया था, वो एंगल बाइसेक्टर का थ्योरम यूज करके हमने उसका रेशियो यूज कर लिया, मिड पॉइंट दिया था वो भी यूज कर लिया। ओके, एक बार पूरा सोल्यूशन देखना है, देख लो एक बार। ये मैंने एम क्यू और एम आर अलग अलग कलर में लिखा है बिकॉज यही दोनों इक्वल हो गया, उसके बाद ये लेफ्ट वाला इक्वल हो जाता है। कर लो फटाफट से कॉपी और पूरा लिखना, ऐसे मत बोलना अरे क्वेश्चन में तो फिल इन द ब्लैंक्स है, ये सब लिखने की क्या ज़रूरत है, मेरे पास तो डायरेक्टली पेस्ट किया हुआ है, आपको तो कॉपी करना पड़ेगा ना पूरा ये सब कुछ। डन। लास्ट क्वेश्चन कर रहे हैं लेक्चर का, तो इजी वाला ले लेते हैं, बहुत इजी वाला, बाकी भी इजी है लेकिन ये बहुत इजी है क्योंकि सब कुछ क्वेश्चन में दिया हुआ है। तो टेंथ और इलेवेंथ में लेक्चर फोर में ले लूंगा। अभी हम लोग बहुत ईजी वाला क्वेश्चन, क्वेश्चन ट्वेल्व कर लेते हैं। इसमें क्वेश्चन में दिया है X Y parallel A C, ये रहा देखो ए सी पैरेलल है इसको, two A X equal to three B X, two A X equal to three B X, इन दोनों के बीच का रेशियो दिया हुआ है, देखो इसको इधर इधर करोगे तो रेशियो मिल जाएगा। And X Y equal to nine, X Y आपका दिया हुआ है nine. Complete the activity to find the value of A C, इसका वैल्यू आपको चाहिए। तो यहाँ देखो two A X equal to three B X question में दिया हुआ है, ये बी एक्स यहाँ पे थ्री से मल्टीप्लाई हो रहा है, उसको नीचे लेके आया है वो, और थ्री उधर अकेला रह गया, एंड ये टू यहाँ पे एक्स के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो टू वहाँ पे जाएगा तो नीचे आ जाएगा, इधर देखो तो थ्री अपॉइंट टू हो गया। फिर इसने क्या किया, ये वाला स्टेप देखो, अभी सिर्फ कॉम्पोनेंडो लगाया। कॉम्पोनेंडो में क्या होता है, न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर ऐड हो जाता है दोनों जगह, हाँ? सिर्फ लेफ्ट साइड में मत करना, राइट साइड में भी। तो बी एक्स ऊपर ऐड हो जाएगा और यहाँ पे टू ऊपर ऐड हो जाएगा, किसमें, थ्री में। तो मुझे मिलेगा ये थ्री और टू तो थे ही, ऊपर टू ऐड हो गया। ये टू कहाँ से आया, ये टू यहाँ से ऐड हो गया। देखो दोनों जगह बी एक्स ऊपर ऐड हुआ, यहाँ पे टू ऐड हुआ। A X plus B X क्या होता है, A X plus B X, ये पूरी लाइन हो जाएगी ए बी, तो उसके जगह बी आ गया, देखो ए बी, बी एक्स तो ऐसे ही, थ्री प्लस टू क्या आ जाएगा फाइव, तो फाइव हो जाएगा, नीचे का टू ऐसे का ऐसा, करेक्ट। अब ये लोग क्या बोल रहे हैं, Triangle B C A is similar to triangle B Y X. अगर आप इसको देखो तो ये कौन से टेस्ट से सिमिलर दिख रहे हैं, यहाँ देख लो, ये वाला एंगल जो है वो दोनों में कॉमन है, बी सी ए में भी और बी वाई एक्स में भी। देखो बी सी ए ये बड़ा ट्रायंगल है उसमें ये है, और बी वाई एक्स में भी ये वाला है, करेक्ट। एंड दूसरा मैं बोल सकता हूँ ये वाला एंगल और ये वाला एंगल एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट, क्यों? बिकॉज ये दोनों पैरेलल है। तो क्या बन रहा है देखो, एफ, एफ मतलब करस्पॉन्डिंग एंगल, बचपन में सिखाया था मैंने एट्थ स्टैंडर्ड में, है ना। तो ये वाला एंगल जो है वो बी वाई एक्स में है और ये वाला एंगल जो है वो है बी सी ए में। तो दोनों के दो एंगल्स अगर कॉन्ग्रुएंट है, ठीक है, दोनों के अगर दो एंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो कौन से टेस्ट से सिमिलर हो गए? ए टेस्ट से सिमिलर हो गए। जैसे ही सिमिलर हो गए आप कौन सा रेशियो ले सकते हो? B A upon B X. क्यों ले रहे हैं B A upon B X? Because यहाँ पे देखो उसका वैल्यू है आपके पास, और आपको क्या चाहिए? ए सी चाहिए ना, ए सी देखो इधर आ रहा है, तो ए सी अपॉन एक्स वाई। इसमें तीन रेशियो आएंगे, देखो कौन से कौन से, B C upon B Y, C A upon Y X and B A upon B X. अपने को तीनों नहीं चाहिए, अपन B A upon B X ले रहे हैं बिकॉज इसका वैल्यू है, और दूसरा ले रहे हैं A C upon X Y because A C का वैल्यू चाहिए और एक्स वाई का वैल्यू दिया हुआ है। ये जब रेशियो लेते हैं इसको क्या बोलते हैं? Corresponding sides of similar triangles. Value substitute करो, B A upon B X क्या है? देखो B A upon B X का वैल्यू है फाइव अपॉन टू, तो यहाँ पे लिख दिया five upon two. X Y का वैल्यू नाइन दिया है क्वेश्चन में, अब ए सी का वैल्यू चाहिए तो नाइन को इधर भेज दो, मल्टीप्लाई होगा ना, क्या आ जाएगा five upon two into nine, क्योंकि नाइन यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहाँ जाके मल्टीप्लाई होगा, क्या आ जाता है five nine are forty five, forty five divide by two आप सॉल्व करेंगे तो आपको आएगा ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव यूनिट्स। तो ए सी का वैल्यू आ गया ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव यूनिट्स, खत्म। इतना सिंपल है क्वेश्चन। इसमें इन्होंने काफ़ी चीज़ें नहीं लिखी है, लेकिन अब ये फिल इन द ब्लैंक्स है तो आप लोग जो दिया है वही भर सकते हो। ये जो टेस्ट ऑफ Similarity यहाँ पे यूज़ किया है, इसके पहले लिखना चाहिए ना कि कौन से एंगल कॉन्ग्रुएंट है, कैसे कॉन्ग्रुएंट है। हम तो लिखते हैं जनरली और हमेशा लिखना ही होता है, डायरेक्टली आप नहीं लिख सकते, बट अब ये टेक्स्ट बुक ने दिया है तो हम कुछ बोल नहीं सकते। तो पूरा सोल्यूशन कैसा आएगा देख लो एक बार। तो यहाँ तक जो एक्टिविटी में दिया है वो सब मैंने सेम टू सेम वहाँ लिखा है। ये वाला जो पार्ट है ना वो टेक्स्ट बुक में दिया नहीं था। अगर आप बाद में छः महीने बाद ये जब देखोगे रिवाइज करने के लिए और ये नहीं लिखा होगा तो आपको कंफ्यूजिंग लगेगा, इसलिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। अगर ये एक्टिविटी में नहीं दिया होता, खाली क्वेश्चन दिया होता और फिल इन द ब्लैंक्स नहीं होता तो आपको ये लिखना ही पड़ता कि ये दोनों ट्रायंगल में ये दो एंगल यूज करके ए टेस्ट आया। टेक्स्ट बुक में डायरेक्टली सिमिलर दे दिया। क्या है देखो, angle A B C equal to और congruent to angle X B Y. A B C और एक्स बी वाई दोनों सेम एंगल, यही वाला एंगल देखो ए बी सी ये वाला और एक्स बी वाई भी वही वाला, इसलिए common angle. And B Y X और बी सी ए इक्वल है, B Y X and B C A, क्योंकि एफ बन रहा है, दिख रहा है एफ, एफ के अंदर वाले करस्पॉन्डिंग एंगल होते हैं, जेड के अंदर वाले ऑल्टरनेट एंगल होते हैं, याद है ना।
तो ये हो गया। नेक्स्ट क्या आएगा, दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो गए, फिर ये सब वैल्यू सब्स्टिट्यूट किया, फिर यहाँ पे ये डायरेक्टली आंसर दे दिया, मैं कैलकुलेशन बता रहा हूँ। देखो फाइव पॉइंट टू है, नाइन उधर जाके मल्टीप्लाई होगा, फिर फाइव नाइन ज़ार फोर्टी फाइव होगा, फोर्टी फाइव डिवाइड बाई टू आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो आपको आएगा ट्वेंटी टू अपॉइंट फाइव। इधर से फाइनल आंसर आ गया A C equal to twenty two point five units. Okay, तो एक बार ये पूरा सोल्यूशन देख लो, आपको ये रफ वर्क दिखाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपके रेफरेंस के लिए मैंने बता दिया। लेकिन ये जो दो लाइन है या तीन लाइन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे जाके रेफर करोगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि अरे कहाँ से आ गया। टेक्स्ट बुक में देखो ये डायरेक्टली लिख दिया था ए टेस्ट ऑफ Similarity, इसके ऊपर लिखा नहीं था कि कौन से दो एंगल, ये ए ए दो एंगल है ना, तो मैंने आपको वो दो एंगल यहाँ पे लिख के बता दिए। चलो कॉपी कर लो फटाफट से नोटबुक में, ये हो गया। तो आज Similarity के Problem Set 1 के लेक्चर थ्री में हमने क्या क्या किया, हमने इसके क्वेश्चन नंबर सेवन, फिर question number eight, question number nine, ठीक है, टेन और इलेवन हमने अभी छोड़ा है, और ट्वेल्व, ये चार क्वेश्चन कर लिए। अभी ये पूरे प्रॉब्लम सेट में सिर्फ तीन क्वेश्चन बचे ना, टेन, इलेवन और थर्टीन, ये हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में ख़त्म कर देंगे। ठीक है, तो Problem Set 1 के टोटल चार लेक्चर्स हो जाएंगे। आज तीसरा लेक्चर था, आप चारों लेक्चर्स देखोगे तो आपका Similarity का Problem Set 1 खत्म हो जाएगा। आज का वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो आपको पता ही है क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है, ताकि ये चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट मिले, आपको और ज़्यादा वीडियोज़ ऐसे ही मिलते रहें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर दिया है तो thank you, नहीं किया है तो मत वेट करो यार, इतने तक एंड तक वीडियो देखा है, पूरा समझ में आया तो सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो। कमेंट्स में मुझे बताइए कि आपका फीडबैक है कोई, आपको चाहिए कि कोई क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम देना चाहिए, कुछ चीज़ें अलग तरीके से करनी है, आपको डाउट है, आप मुझे कमेंट्स में बता सकते हो। वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट्स में बता ही सकते हो, है ना। और जो क्वेश्चन मैंने खुद से सॉल्व करने दिया या कैलकुलेशन दिया, आपने खुद से किया तो कमेंट में जाके लिख सकते हो कि I did it on my own and I got it right. मैं जब भी ऐसा देखता हूँ और पढ़ता हूँ कि आपने खुद से किया और आपको राइट आया, मुझे बहुत अच्छा लगता है और मुझे और मोटिवेशन आता है, क्योंकि मुझे समझ आता है ना कि मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ वो आपके दिमाग में जा रहा है और आप वो अप्लाई करके करेक्ट आंसर ला रहे हो। ठीक है, thank you so much for watching this video.